हेलो मित्रों, नमस्कार। जैसा कि आप जानते हैं कि 11 जनवरी 2020 को नवोदय प्रवेश परीक्षा कक्षा छः की परीक्षाएँ थी। उसमें से बहुत से बच्चों ने पार्टिसिपेट किया। कुछ का पेपर बहुत अच्छा हुआ और कुछ का पेपर अच्छा नहीं हुआ। तो जिनका पेपर अच्छा नहीं हुआ, उनके अभिभावकों से निवेदन है कि वो बच्चों पर ज़्यादा दबाव न डालें और उनको आगे भविष्य के लिए तैयार करें। मेरे पास उसी क्लास का एक क्वेश्चन पेपर है, तो चलिए हम उसको सॉल्व करके दिखाते हैं कि आपका कितना सही है, कितना गलत है। ठीक है? तो जैसा कि आप देखिए, जो ये कक्षा छः का पेपर है, उसका जो पेपर कोड है ये एल है। ठीक है? तो अब चलिए इसको हल करते हैं। आप लोग थोड़ा देख के मिला लीजिएगा, क्योंकि इसमें क्वेश्चन जो है आगे पीछे हो सकता है। ठीक है? तो जो आपका रीजनिंग का भाग एक है, उसमें जो पहला क्वेश्चन है, पहले का आंसर होगा ए। ठीक, मिलाते रहिएगा आप लोग। फिर जो आपका क्वेश्चन नंबर दूसरा है, उसका आंसर होगा डी होगा। जो क्वेश्चन नंबर तीसरा है आपका, तीसरे का आंसर होगा बी। जो क्वेश्चन नंबर आपका चौथा है, उसका आंसर होगा आपका डी। फिर अगला भाग देखिए, भाग दूसरा, जो क्वेश्चन नंबर पांचवा है उसका आंसर होगा सी। फिर क्वेश्चन नंबर जो छठवां है उसका आंसर होगा बी। क्वेश्चन नंबर जो सातवां है उसका आंसर होगा बी। जो क्वेश्चन नंबर आठवां है उसका भी आंसर होगा आपका बी। फिर भाग तीन देखिए, उसमें जो क्वेश्चन नंबर नौवां है उसका आंसर होगा डी। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर दसवां है उसका आंसर होगा आपका ए। फिर जो क्वेश्चन नंबर ग्यारह है उसका आंसर होगा आपका बी। जो क्वेश्चन नंबर बारह है उसका भी आंसर होगा आपका कौन सा होगा, डी होगा। फिर जो भाग चार है उसमें जो क्वेश्चन नंबर तेरह है उसका आंसर होगा सी। फिर उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर चौदह है उसका आंसर होगा बी। जो क्वेश्चन नंबर पंद्रह है उसका आंसर होगा बी। जो क्वेश्चन नंबर सोलह है उसका आंसर होगा आपका सी होगा। फिर जो अगला भाग है भाग पाँच, उसमें जो क्वेश्चन नंबर सत्रह है उसका पहला आंसर होगा आपका कौन सा होगा, पहला ऑप्शन होगा आपका बी होगा। क्या होगा, बी होगा। फिर उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, अट्ठारह का जो आंसर होगा वो होगा आपका सी। ठीक। फिर जो क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, उन्नीस का आंसर होगा आपका ए। तो जो क्वेश्चन नंबर उन्नीस था उसका आंसर हो गया आपका ए हो गया। फिर क्वेश्चन नंबर जो बीस है उसका आंसर होगा आपका सी होगा। फिर जो अगला भाग है आपका भाग छः, उसमें जो क्वेश्चन नंबर इक्कीस है उसका आंसर होगा आपका बी होगा। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर बाईस है उसका आंसर बी होगा। फिर जो क्वेश्चन नंबर तेईस है उसका आंसर सी होगा। फिर जो क्वेश्चन नंबर चौबीस है उसका आंसर आपका डी होगा। फिर जो भाग सातवां है उसमें जो क्वेश्चन नंबर पच्चीस है उसका आंसर होगा बी। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर छब्बीस है उसका आंसर होगा सी। जो क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है उसका आंसर होगा ए। और जो क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है उसका आंसर होगा आपका डी होगा।
फिर जो अगला भाग है, भाग आठवां, उसमें जो क्वेश्चन नंबर आपका उनतीस है उसका आंसर होगा आपका डी। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर तीस है उसका आंसर होगा बी। फिर जो क्वेश्चन नंबर इकतीस है उसका आंसर होगा सी। फिर जो क्वेश्चन नंबर आपका बत्तीस है उसका आंसर होगा आपका ए होगा। फिर अगला भाग, भाग नौ, जो क्वेश्चन नंबर तैंतीस है उसका आंसर होगा बी। जो क्वेश्चन नंबर चौंतीस है उसका आंसर होगा डी। जो क्वेश्चन नंबर पैंतीस है उसका आंसर होगा बी। जो क्वेश्चन नंबर छत्तीस है उसका आंसर होगा आपका बी होगा। देखिए प्रश्न सब में सेम जैसे हैं, बस थोड़ा आगे पीछे होंगे, तो आप लोग अपने हिसाब से मिला लीजिएगा। फिर जो भाग दस है उसमें जो क्वेश्चन नंबर सैंतीस है उसका आंसर होगा आपका बी होगा, ठीक है। फिर जो क्वेश्चन नंबर अड़तीस है उसका आंसर हो भी, भी होगा आपका बी। फिर जो क्वेश्चन नंबर उनतालीस है उसका आंसर होगा आपका सी। फिर क्वेश्चन नंबर जो चालीस है उसका आंसर होगा आपका डी होगा। मैथ अभी हम बाद में सॉल्व करके आपको दिखाते हैं, पहले मिला लेते हैं गद्यांश। इसमें जो अनुच्छेद एक है इसमें लिखा है हेमा अपने बिस्तर पर लेटी अपने कमरे की छत पर लगे तारों को एकटक देख रही। तो अनुच्छेद भी थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, इसलिए आप पहले अनुच्छेद मिला लेंगे, फिर उसके बाद जो क्वेश्चन है उसका आंसर मिलाएंगे। इसमें जो क्वेश्चन नंबर इकसठ है उसमें लिखा है हेमा अपने बिस्तर पर लेटी थी क्योंकि वह, अब इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी होगा, ठीक है। ये जो लगा है इससे आपको नहीं मतलब है, ये गलत है आपका। जो आंसर आपका नंबर सी है वो होगा सोच रही थी कि क्या पहना जाए। फिर जो क्वेश्चन नंबर बासठ है वह कोई भी कपड़ा नहीं पहन सकी क्योंकि, तो इसका आंसर होगा आपका डी। क्या होगा? डी, कपड़े उसे फिट नहीं बैठे। फिर जो क्वेश्चन नंबर तिरसठ है संग्रह का समानार्थक शब्द है, इसका आंसर होगा आपका बी, यानी कि इसका आंसर होगा आपका, ओ सॉरी बी नहीं होगा इसका आंसर। संग्रह का समानार्थक शब्द है इकट्ठा करना, क्या होता है? इकट्ठा करना होता है, ठीक है। जो संग्रह का समानार्थक शब्द है वो क्या होगा? इकट्ठा करना, यानी आपका जो क्वेश्चन नंबर तिरसठ है उसका आंसर होगा आपका ए। फिर जो क्वेश्चन नंबर चौसठ है हेमा है, यानी हेमा क्या है? हेमा क्या होगा आपका? बी आंसर सही होगा, यानी कि होगा वो दानी है। फिर जो क्वेश्चन नंबर पैंसठ है लिखा है दान करना का विपरीतार्थक है, अब इसका उल्टा होगा कि विपरीतार्थक मतलब विलोम शब्द, यानी दान करना का उल्टा होगा लेना, यानी ऑप्शन नंबर बी सही होगा। फिर इसमें जो अनुच्छेद नंबर दो है इसमें लिखा पर्यटन मनोरंजक और शैक्षिक दोनों ही होता है, तो इसके अनुसार देखिए इसमें जो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स है, मतलब जो क्वेश्चन नंबर छाछठ है, यदि कोई वास्तविक शिक्षा पाना चाहे तो उसके लिए करना आवश्यक है, तो इसका आंसर होगा पर्यटन। क्या होगा? पर्यटन होगा। फिर जो क्वेश्चन नंबर सड़सठ है लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द मनोरंजक का समानार्थी है, तो इसका आंसर होगा बी। क्या होगा? बी सही होगा, मनभावन। फिर जो क्वेश्चन नंबर अड़सठ है लिखा है स्थानों की यात्रा करना प्राचीन भारत में पवित्र समझा जाता था, तो इसका आंसर होगा बी, यानी होगा आंसर इसका तीर्थ।
फिर अगला क्वेश्चन है उनहत्तर नंबर, लोग यदि अधिक करें तो उन्हें दूसरों के साथ एकता का अनुभव होता है। इसका आंसर होगा आपका ए, यानी इसका आंसर होगा पर्यटन। फिर जो क्वेश्चन नंबर सत्तर है, ऋषि वह होता है जो होता है, इसका आंसर होगा ए, यानी कि विद्वान, इसका आंसर सही होगा। फिर अगला अनुच्छेद तीसरा, इसमें इसमें लिखा प्रतिवर्ष करोड़ों रुपयों और असंख्य जीवनों की हानि के लिए आग को दोष दिया जाता है। ठीक है, तो इसमें जो अनुच्छेद तीसरा है, हो सकता है आपका अनुच्छेद चौथा हो, तो आप अपने आंसर मिला लीजिएगा, फिर उसके बाद जो क्वेश्चन होगा उसका आंसर मिला लीजिएगा। इसमें जो क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, अग्निशमनकर्ताओं के बारे में क्या सत्य नहीं है, तो इसका आंसर होगा आपका सी होगा। इसमें लिखा वह अपने जीवन वह अपने जीवन पर कभी कोई संकट नहीं आने देते, तो ये आपका आंसर होगा सी। फिर जो क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, यानी प्रश्न नंबर जो बहत्तर है, किसी अग्निशमन किसी अग्निशमनकर्ता को आग बुझाने के लिए तैयार होना पड़ता है, इसका आंसर होगा आपका ए, यानी कि इसका आंसर होगा मिनटों में। फिर अगला क्वेश्चन नंबर है तिहत्तर, अग्निशमनकर्ता जान हथेली पर लेकर प्रस्तुत रहते हैं का अर्थ है, यानी इसका आंसर होगा सी, वह अपना जीवन संकट में डालते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है चौहत्तर नंबर, अपने हाथों से चलाने का आशय है, तो इसका आंसर होगा बी, अपने हाथों से काम करना। क्या होगा? अपने हाथों से काम करना। फिर जो क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, घटित होना का अर्थ वही है जो का है, तो इसका आंसर होगा बी, यानी क्या होगा इसका आंसर होना होगा। फिर अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद नंबर चार, चुस्त और स्वस्थ रहने के लिए आपको शारीरिक रूप से सक्रिय रहना आवश्यक है। तो इसमें देखिए, इसमें जो क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है लिखा है, अनुच्छेद का मुख्य उद्देश्य हमें के लाभ बताना है, तो इसका आंसर होगा आपका बी, यानी होगा साइकिल चलाने का। फिर जो क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, जब लेखक ने कहा है कि साइकिल चलाना पर्यावरण के लिए अच्छा है, तो इनमें से कौन सा सही नहीं है, तो इसका आंसर होगा आपका डी। क्या होगा? डी, इसकी सवारी सभी आयु वर्ग के लोग कर सकते हैं, तो कौन सा इसका आंसर होगा? डी होगा। ठीक है, इसमें जो लगा है पहले उसको नहीं मतलब है आपका। इसका आंसर होगा सव, इसकी सवारी सभी आयु वर्ग के लोग कर सकते हैं। ठीक है, फिर जो क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, निष्क्रिय शब्द का विपरीतार्थक शब्द है। निष्क्रिय शब्द का विपरीतार्थक मतलब विलोम शब्द, यानी क्या होगा इसका आंसर? ए होगा, यानी कि आंसर होगा सक्रिय। फिर जो क्वेश्चन नंबर उन्यासी है, न्यून आघात वाला व्यायाम वह है, यानी इसका आंसर होगा ए, यानी जो थकाए नहीं। फिर जो क्वेश्चन नंबर अस्सी है, नियमित रूप से साइकिल चलाना हमारे लिए सब में सहायक है, केवल इसे छोड़कर, तो इसका आंसर होगा गंभीर दुर्घटना से बचाओ। इसमें जो ऑप्शन नंबर सी है वही सही है आपका, गंभीर दुर्घटना से बचाओ। अब चलिए हम मैथ हल करके दिखाते हैं आपको। देखिए अगर आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगे तो आप अपने मित्रों में, रिश्तेदारों में और कुछ बच्चों में आगे शेयर कीजिए, और अच्छा लगे तो आप लाइक भी कीजिए और कमेंट भी कीजिए जिसमें त्रुटि हो, जिससे कि मैं अगला जो वीडियो बनाऊं उसमें कोई गलती ना हो।
तो क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टी वन है, आठ मीटर लंबी, छः मीटर ऊंची तथा बाईस दशमलव पाँच सेंटीमीटर मोटी दीवार बनाने हेतु कितनी ईंटें चाहिए जबकि एक ईंट की माप 25 सेंटीमीटर गुणे ग्यारह दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर गुणे छः सेंटीमीटर है। यानी कि ये आपका दीवार दिया है दीवार की माप, मतलब जो दीवार बनाना है आपका, और जो एक ईंट की माप है वो इतनी है, यानी कि लंबाई इतनी हो गई 25 सेंटीमीटर, चौड़ाई ग्यारह दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर, ऊंचाई होगी उसकी छः सेंटीमीटर। तो बताना है उस दीवार को बनाने में कितने ईंट लगेंगे। तो क्या करेंगे हम, इस जो दीवार की माप है उसको और जो एक ईंट की माप है उसको हम भाग कर देंगे, बस ईंटों की कुल संख्या मालूम हो जाएगी। तो चलिए हल करते हैं इसको हम। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन लिखते हैं, ईंटों की कुल संख्या, ईंटों की कुल संख्या। तो पहले जो दीवार का माप दिया था उसको लिखेंगे और फिर उसको ईंट के माप से भाग कर देंगे। तो लिखा था आठ मीटर गुणे छः मीटर गुणे बाईस दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ठीक है, बटे हो गया। अब जो एक ईंट की माप है तो एक ईंट की माप दिया था पेपर में पच्चीस सेंटीमीटर गुणे ग्यारह दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर और गुणे छः सेंटीमीटर, ठीक है। तो बच्चों से रिक्वेस्ट है कि जब आप मिलाइएगा तो क्वेश्चन पेपर आप साथ में लेकर बैठिएगा, तभी आपको ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कट गया, छः से छः कट गया, ठीक है। अच्छा देखिए यहाँ पर आधा सवाल आपका मीटर में है, आधा सवाल आपका सेंटीमीटर में है। तो या तो पूरे को सेंटीमीटर बदल दो या तो पूरे को मीटर बदल दो। तो हम बदलेंगे पूरे को सेंटीमीटर में। तो अब क्या लिखेंगे हम, अब लिखेंगे आठ मीटर, तो आठ गुणे मीटर के स्थान पर हो गया सौ सेंटीमीटर, फिर गुणे ये सिर्फ मीटर बचा तो मीटर के स्थान पर हो जाएगा सौ सेंटीमीटर, फिर गुणे बाईस दशमलव पाँच, ठीक, बटा लगाओ, ये हो गया पच्चीस सेंटीमीटर गुणे ग्यारह दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर, ठीक, यहाँ होगा सेंटीमीटर, होगा सेंटीमीटर, ठीक है। जो मीटर था आपका उसके स्थान पर हो गया सौ सेंटीमीटर। तो सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कट गया, इस सेंटीमीटर से इस सेंटीमीटर कट गया, ठीक है। उसके बाद में पच्चीस के नाम पच्चीस, पच्चीस चौक का सौ, ठीक। अब एक चीज़ और यहाँ कर देते हैं, यहाँ लगा देते हैं गुणे, यहाँ से जब पॉइंट हटाओगे तो यहाँ एक हो जाएगा और पॉइंट के बाद दो नंबर तो यहाँ पर हो जाएगा दो जीरो। अब यहाँ से हटाओगे तो गुणे एक नीचे बढ़ेगा और पॉइंट के बाद एक नंबर तो यहाँ पर एक जीरो बढ़ गया, जीरो से जीरो आपका कट गया। अब जो बचा आपके पास उसको लिखो, क्या बचा, आठ गुणे चार गुणे सौ गुणे बाईस मतलब दो सौ पच्चीस गुणे दस।
बटे क्या बचा? ग्यारह सौ पच्चीस। कितना बचा? ग्यारह सौ पच्चीस। अब इसको काटते हैं, पच्चीस से काट दो तो पच्चीस नौ या दो सौ पच्चीस, फिर पच्चीस से काटो तो पच्चीस का पड़ पड़ो एक सौ बारह ज़्यादा नहीं तो पच्चीस चौका सौ, बाकी बचा कितना बचा आपके पास? बारह, बारह पाँच एक सौ पच्चीस, तो पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, नौ एक नौ और नौ पचे पैंतालीस हो गया, ठीक। उसके बाद में पाँच के नम पाँच और पाँच दूनी दस हो गया, कितना बचा आपके पास? देखिए आठ गुणे चार गुणे सौ गुणे दो, यानी आठ चौक बत्तीस, बत्तीस दूना चौंसठ और चौंसठ का गुणा सौ से यानी हो गया आपका चौंसठ सौ। कितना हो गया? चौंसठ सौ, यानी कुल ईंट लगेंगे आपके पास चौंसठ सौ ईंट लगेंगे। तो ऑप्शन नंबर आपका सी सही होगा। कौन सा सही होगा? सी। फिर अगला क्वेश्चन है, हम अपने गंतव्य स्थान पर चार घंटे चार सही बटा दो घंटे यात्रा करने के पश्चात दो पैंतालीस पी एम पर पहुंचे। हमने यात्रा में किन, हमने यात्रा कितने बजे प्रारंभ की थी? लिखा है कि मतलब आप कहीं जाते हो तो जाने में कुल समय लगता है साढ़े चार घंटा, जो लिखा है चार से बटा दो घंटा यानी साढ़े चार घंटा, चार घंटा तीस मिनट आपको लगता है। और जहाँ पहुँचना है आपको, आप पहुँच जाते हो दोपहर बाद दो पैंतालीस पर। तो बताना आपने यात्रा कितने बजे शुरू की थी। तो इसको ओरल ही सवाल है ये, इसको लगा लेते हैं वैसे ही। मतलब पहला ऑप्शन है नौ बजे ए एम यानी सुबह नौ बजे चलो, तो अगर चार घंटा साढ़े चार घंटा लगेगा तो कितना होगा? नौ चार तेरह, तेरह यानी कि बज गया एक और आधा घंटा और यानी हो गया डेढ़ बज गया, तो डेढ़ थोड़े बज रहा है, यहाँ पर दो पैंतालीस। फिर ऑप्शन नंबर बी देखते हैं, बी लिखा है दस बजे सुबह, ठीक है, तो दस बजे में साढ़े चार घंटा जोड़ो तो दस चार चौदह यानी हो गया दो बजकर तीस मिनट, दोपहर बाद हो गया आपका दो बजकर तीस मिनट। तो ये भी ऑप्शन गलत है क्योंकि यहाँ पर बजाना है हमें दो पैंतालीस होना है। फिर अगला ऑप्शन देखिए, क्वेश्चन नंबर सी, दस बजकर पंद्रह मिनट ए एम यानी कि सुबह चलता है दस बजकर पंद्रह मिनट पर, अगर उसको लगता है साढ़े चार घंटा तो कितना समय हो जाएगा? दस में चार जोड़ हो गया चौदह यानी बज गया दो और पंद्रह मिनट ये और आधा घंटा मतलब तीस मिनट, तो तीस मिनट और पंद्रह मिनट होगा पैंतालीस मिनट, यानी दो बजकर पैंतालीस मिनट पर वो पहुंच जाएगा। यानी ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही होगा? सी ऑप्शन आपका सही होगा, ठीक है। जो क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है उसका आंसर होगा सी। आप लोग क्वेश्चन मिला लीजिएगा, ऊपर नीचे हो सकता है सवाल, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है, 640 का अभाज्य गुणनखंडन है, ठीक, तो या तो इसका अभाज्य गुणनखंड निकाल लेते हैं या इसी का गुणा करा देते हैं। देखो 640 किसमें आता है, ठीक है, तो देखो पीछे से गुणा करते हैं हम, पाँच दुन्नी दस, दस दुन्ना बीस, बीस दुन्ना चालीस, चालीस दुन्ना अस्सी, अस्सी दुन्ना कितना होता है एक सौ साठ होता है। तो ये आपका गलत हो जाएगा, दो छः सौ चालीस लाना है, इसका गुणा करें देखो पाँच दुन्ने दस, दस दुन्ना बीस, बीस दुन्ना चालीस, चालीस दुन्ना अस्सी, अस्सी दुन्ना एक सौ साठ, एक सौ साठ दुन्ना तीन सौ बीस, ये भी गलत हो गया। ये देखो पचहम पच्चीस, पच्चीस दुन्ना पचास, पचास दुन्ना सौ, सौ दुन्ना दो सौ, दो सौ दुन्ना चार सौ, चार सौ दुन्ना आठ सौ, ये भी नहीं, ये आंसर आपका सही होगा डी वाला। क्या होगा ऑप्शन डी वाला आपका सही होगा। वैसे भी गुणा करके देखो, पाँच दुन्ने दस, दुन्ना बीस, दुन्ना चालीस, चालीस दुन्ना अस्सी, अस्सी दुन्ना एक सौ साठ, एक सौ साठ दुन्ना तीन सौ बीस और तीन सौ बीस दुन्ना छः सौ चालीस। ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही हो गया? डी हो गया। इस बार पेपर में अधिकतर ओरल सवाल ही आए थे, लेकिन फिर भी कुछ बच्चों ने गलत कर दिया। फिर अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चौवालीस, ठीक, कितने वर्षों में बारह सौ रुपये की राशि पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज, वार्षिक साधारण ब्याज की दर से अट्ठारह सौ रुपये हो जाएगी? कितने वर्षों में, यानी आपको समय मालूम करना है। बारह सौ रुपये की राशि यानी आपका मूलधन दिया है, पाँच परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से यानी दर दिया आपका पाँच परसेंट प्रतिवर्ष, अट्ठारह सौ रुपये हो जाएगी, नहीं दिया है मिश्रधन दिया है। ठीक है, तो चलिए इसको हल करते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस। तो चलिए चौवालीस नंबर देखते हैं। इसमें जो मूलधन दिया था, मूलधन दिया था आपका बारह सौ रुपये, ठीक है, बारह सौ दिया था। फिर दर दिया था पाँच परसेंट वार्षिक, दर दिया था पाँच परसेंट वार्षिक। फिर आपका दिया था मिश्रधन दिया था, ठीक है, मिश्रधन दिया था आपका अट्ठारह सौ रुपये, अट्ठारह सौ रुपये। तो समय मालूम करना है, ठीक, समय मालूम करना है तो समय बराबर हम मान लेते हैं टी वर्ष, कितना मानते हैं, टी वर्ष मानते हैं। तो जब भी मिश्रधन दिया रहे तो पहले निकालते हैं ब्याज, यानी कि अगर बारह सौ रुपये आप जमा करते हो, अट्ठारह सौ रुपये मिलता है तो आपका ब्याज कितना हुआ, ब्याज होगा आपका छः सौ हो जाएगा, यानी ब्याज बराबर क्या होता है, मिश्रधन माइनस मूलधन। तो मिश्रधन कितना है आपका, अट्ठारह सौ रुपया है, मूलधन कितना है, बारह सौ रुपया है, बराबर हो गया आपका रुपया छः सौ। तो बारह सौ रुपये जमा किया, पाँच परसेंट उसको प्रतिवर्ष ब्याज मिलता है, कुल ब्याज मिलता है छः सौ रुपया। तो बताओ कितने समय में मिलेगा? तो क्या होता है, चूंकि ब्याज बराबर चाहे साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा सौ। ठीक, अब ब्याज दिया था आपका, ब्याज कितना दिया है, छः सौ रुपया दिया है, तो ब्याज के स्थान पर हो जाएगा आपका छः सौ हो गया, बराबर मूलधन बारह सौ दिया है, दर आपका पाँच परसेंट दिया है, सिर्फ पाँच हो गया। समय मालूम करना, समय हो गया टी बटा हो गया सौ। ठीक है, डबल जीरो से डबल जीरो कट गया, बारह के नंबर बारह, बारह पंचे साठ और एक जीरो हो गया, पाँच के नंबर पाँच और पाँच दही हम पचास, यानी कि दस बराबर टी, यानी इस प्रकार टी बराबर दस और टी आपका समय था हो गया टी दस वर्ष, कितना हो गया, दस वर्ष हो। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर ए सही होगा, यानी कि आंसर आ गया दस वर्ष आ गया, आंसर नंबर आपका ए सही हो गया, चौवालीस का ए आपका सही हो गया। फिर क्वेश्चन नंबर अगला है पैंतालीस वाला, लिखा है एक सौ चालीस दशमलव सात पाँच गुणे जीरो पॉइंट एक बराबर है, तो ये भी सवाल ओरल है। अब इसमें पॉइंट ना देखिए, आप सिर्फ देखिए एक लिखा है ये, क्योंकि एक के पहले जीरो जीरो तो उससे मतलब नहीं है। बस देखो अगर मान लो पॉइंट छोड़ दो कितना बन जाएगा ये चौदह हज़ार पचहत्तर गुणे एक, तो चौदह हज़ार पचहत्तर सब में आएगा। अब क्या होता है गुणे में पॉइंट के बाद जो अंक होता है उसको हम गिन के जोड़ लेते हैं। तो यहाँ पर पॉइंट के बाद कितने अंक हैं, दो अंक हैं, यहाँ पर दो अंक है, यानी कुल अंक हो गए चार, यानी पीछे से चार अंक बाद दशमलव लगाओगे, यहाँ से पीछे से दो अंक पर लगा ये गलत है, यहाँ भी दो अंक बार लगा ये भी गलत है, यहाँ पीछे देखो एक दो तीन चार, चार अंक बार लगा, यानी आप, आपका आंसर नंबर हो गया आपका सी आपका सही है। ठीक, फिर अगला सवाल है, सात अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या तथा चार अंकों की छोटी से छोटी संख्या का अंतर कितना है? ठीक, सात अंक की बड़ी संख्या लिखो और चार अंक की छोटी संख्या, फिर दोनों को घटा दो, कितना बचेगा आपके पास? तो सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी? सात बार नौ लिख देते हैं हम, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, और फिर चार अंकों की छोटी संख्या, चार अंकों की छोटी संख्या एक हज़ार हो गया आपका। अब इसको कह रहा था अंतर, अंतर मतलब क्या होता है? घटाना, घटा देते हैं हम इसको, ठीक है। नौ नौ नौ, नौ में से गया आठ, नौ नौ नौ, आपका आंसर आ गया, कितना आ गया? सैकड़ा फिर हजार, निन्यानवे लाख अट्ठानवे हजार नौ सौ निन्यानवे। तो इसका आंसर नंबर कौन सा सही होगा? आंसर नंबर सही होगा आपका डी। क्या होगा? डी, निन्यानवे लाख अट्ठानवे हजार नौ सौ निन्यानवे आपका सही होगा, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, लिखा है छह अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या तथा पांच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या का अंतर होगा। ठीक, छह अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या तथा पांच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या का अंतर है। अब देखिए इतना सिंपल क्वेश्चन आया था, लेकिन इस लड़के ने गलत कर दिया। जब भी पेपर हो तो थोड़ा आराम से बैठकर लगाए अगर बच्चे, तो पेपर बहुत टफ नहीं आता है, लेकिन तो कुछ जल्दीबाजी कर जाते हैं इसलिए गलती हो जाता है। तो चलिए इसको हल करते हैं। क्या लिखा था? छह अंक की सबसे बड़ी संख्या और पांच अंक की सबसे बड़ी संख्या का अंतर। तो छह अंक की सबसे बड़ी संख्या छह बार नौ हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः। फिर पांच अंकों की बड़ी संख्या एक दो तीन चार पाँच, अब घटा देते हैं हम, zero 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 नौ, यानी नौ और पाँच बार जीरो, यानी कितना आ गया? नौ लाख हो गया। इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, नौ लाख आंसर आ गया आपका। इसका आंसर नंबर कौन सा होगा? जो सैंतालीस नंबर क्वेश्चन था उसका आंसर सही होगा आपका डी सही होगा, ठीक। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पच्चीस के बराबर नहीं है? यानी जो ऑप्शन दिए हैं सबको हल करो और देखो कौन पच्चीस के बराबर नहीं आता है। तो इसमें ब्रैकेट में लिखा, पहले इसको हल करेंगे तो लिखा है पचास माइनस फिर ब्रैकेट में लिखा है सौ भागे चार, तो भाग करो इसको बचेगा पच्चीस, और फिर पचास में से पच्चीस घटाओ बाकी बचा पच्चीस, यानी पच्चीस के बराबर है, तो इसका आंसर ये नहीं होगा। फिर ऑप्शन नंबर बी बीस प्लस फिर ब्रैकेट में लिखा बीस भागे चार, तो पहले इसको हल करेंगे तो ये बचेगा बीस को जब चार से भाग करोगे बचेगा पाँच, और बीस पाँच पच्चीस हो जाएगा, ये भी पच्चीस के बराबर है। फिर अगला ऑप्शन सी लिखा है दस प्लस ब्रैकेट में पाँच गुणे दो, फिर ब्रैकेट बंद, फिर प्लस, फिर ब्रैकेट में दस माइनस पाँच, तो पहले ब्रैकेट वाला हल करेंगे तो ये दस हो जाएगा आपका, ये कितना हो जाएगा आपका दस हो जाएगा, ठीक है, ये कितना हो जाएगा आपका पाँच हो जाएगा, तो दस और प्लस दस यानी हो गया बीस, और फिर प्लस पाँच तो हो गया पच्चीस, ये भी पच्चीस के बराबर है, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो गया डी। वैसे भी देख लो चौबीस प्लस दो गुणे एक तो दो कन्या दो हो गया, और चौबीस दो छब्बीस, ठीक, यानी कि ये आपका छब्बीस आता है आंसर, तो ही लिखा पच्चीस के बराबर पच्चीस के बराबर नहीं है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? डी सही होगा, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन है, यक्स का वह मान जिसके लिए निम्न समीकरण सत्य है। अब इसमें यक्स का मान मालूम करना है, लिखा है ब्रैकेट, पहले ब्रैकेट में लिखा है तीन सही सात बटे ग्यारह गुणे ग्यारह बटे पाँच ब्रैकेट बंद भागे, फिर ब्रैकेट में लिखा है तीन बटा सात गुणे यक्स ब्रैकेट बंद बराबर चार बटा तीन। तो इसमें जो यक्स है उसका मान हमें मालूम करना है। तो चलिए इसको हल करते हैं। तो इसमें जो ब्रैकेट के अंदर है उसको पहले उसको हल करेंगे। तो ये लिखा तीन सही सात बटा ग्यारह कितना हो जाएगा? ग्यारह तीन तैंतीस, तैंतीस सात चालीस, चालीस बटा ग्यारह गुणे ग्यारह बटा पाँच, ठीक। फिर भाग का निशान लगाओ, ये बटा एक हो गया, तीन का गुणा एक हो गया तीन एक्स, और बटा हो गया सात का गुणा एक हो गया सात, बराबर हो गया चार बटा तीन, ग्यारह के नम ग्यारह, ग्यारह के नम ग्यारह, आठ पाँच के नम पाँच, पाँच आठ चालीस, ठीक। कितना बचा? आठ के नम आठ और बटा एक के नम एक। भाग के स्थान पर गुणा लगा देते हैं, और जब भाग के स्थान पर गुणा लगाओगे तो ये भिन्न में लिखा है तो ये जाएगा पलट जाएगा, तो हो जाएगा सात बटा तीन यक्स बराबर हो गया चार बटा तीन, ठीक। अब तीन के नम तीन, तीन के नम तीन, चार के नम चार, चार दूनी आठ, ठीक है। क्या बचा? सात दूनी चौदह बटे एक का गुणा एक से तो हो जाएगा यक्स, इधर क्या बचा? एक बटा एक, कैची गुणा करो तो यक्स करने में यक्स बराबर हो गया आपका चौदह, यानी इसका आंसर कितना आ गया? चौदह आ गया, ठीक है। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? तो जो क्वेश्चन नंबर उनचास था कि यक्स का मान मालूम करो, उसमें ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? बी, यानी इसका आंसर आएगा चौदह, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन है, लिखा है पैंतालीस साठ पचहत्तर के महत्तम समापवर्तक तथा लघुत्तम समापवर्तक का योगफल होगा, ठीक है। जो लिखा है पैंतालीस साठ पचहत्तर के मतलब पैंतालीस एक संख्या, एक संख्या साठ, एक संख्या पचहत्तर है, तो उसके मासापा और लासापा का योगफल, योगफल मतलब उसको जोड़ दो दोनों तो, तो आंसर कितना आएगा, ठीक। तो चलिए हम पहले इसका लघुत्तम समापवर्तक निकालते हैं और महत्तम समापवर्तक निकालते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन पचास। तो जो पैंतालीस साठ पचहत्तर के लासापा और मासापा का योगफल पूछा, ठीक है। तो पहले पैंतालीस का जो अभाज्य गुणनखंड होगा वो क्या होगा आपका? तीन त्रिका नौ, नौ पचे पैंतालीस। जब किनारे आप इस तरह निकालोगे तो उतना ही आएगा। फिर साठ का होगा कितना? दो दूनी चार, चार तिहाई बारह और बारह पंचे साठ, ठीक। पचहत्तर का तीन पचे पंद्रह और पंद्रह पचे पचहत्तर, तीन त्रिका नौ पचे पैंतालीस ये हो गया। दो दूनी चार, चार तिहाई बारह, बारह पंचे साठ ये हो गया। फिर पचहत्तर का तीन पचे पंद्रह और पंद्रह पचे पचहत्तर। अब इसका जो मासा पा होगा वो क्या होगा पहले?
मासापा, ठीक। तो मासापा क्या होता है, मान लीजिए तीन लाइन में है तो तीनों लाइन में वो नंबर कॉमन होने चाहिए, जो इसका अभाज्य गुणनखंड है वो तीनों लाइन में कॉमन होना चाहिए, तभी आपका मासापा बनेगा, ठीक। तो यहाँ देखो, यहाँ तीन, यहाँ तीन, यहाँ तीन, तीनों लाइन में है ना, तो ये तीन कॉमन हो गया आपका, उभयनिष्ठ है आपका। फिर से देखो तीनों लाइन में क्या है, पाँच है, यहाँ पाँच, यहाँ पाँच और यहाँ पाँच, ठीक है। तो ये आपका हो गया गुणे पाँच हो गया, यानी मासापा आपका आ गया पंद्रह। मासापा कितना आ गया, पंद्रह आ गया, मासापा हो गया पंद्रह। अब लासापा मालूम करते हैं, तो लासापा कितना होगा। अब लासापा क्या करेंगे, वही चीज़, पहले जो सब में कॉमन है उसको एक बार लिख देते हैं। तो अब ये तो मासापा के लिए था, अब फिर लासापा में ये, ये और ये एक बार हो जाएगा, फिर गुणे ये पाँच, ये पाँच, ये पाँच, ये एक बार हो गया, ठीक। अब तीन लाइन में कॉमन हो गया। तो मासापा में क्या होता है कि सब लाइन में कॉमन होना चाहिए। लासापा में क्या होता है कि जितने लाइन का सवाल है उसमें पहले तीनों लाइन में कॉमन करो, फिर मान लो तीन लाइन का सवाल है, अब तीन लाइन में कोई कॉमन नहीं है तो दो लाइन में कोई कॉमन होगा, दो लाइन में कोई कॉमन नहीं है तो बाकी जो बचा उसको वैसे आप लिख दो। इसमें क्या बचा आपका, तीन बचा। इसमें क्या बचा, दो गुणे दो बचा। इसमें क्या बचा आपके पास, पाँच बचा। अब इसका गुणा करो, ठीक। तो तीन पचे पंद्रह, ठीक, पंद्रह तिया पैंतालीस, पैंतालीस दुना नब्बे, नब्बे दुना एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी पंचे नौ सौ। तो क्या था योगफल, तो योगफल मालूम कर लो इसका, योगफल हो जाएगा नौ सौ पंद्रह, नौ सौ और प्लस पंद्रह यानी हो गया आपका नौ सौ पंद्रह आंसर आपका आ गया। तो जो क्वेश्चन नंबर पचास था लासापा और मासापा का योगफल, तो उसमें ऑप्शन नंबर होगा सी, नौ सौ पंद्रह होगा, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन देख, तो जो क्वेश्चन नंबर इक्यावन है लिखा है तीन बटे आठ, यहाँ भाग का निशान है, ठीक है, तीन बटा आठ भागे, फिर ब्रैकेट में लिखा है पाँच बटा तीन माइनस एक बटा छः ब्रैकेट बंद, फिर लिखा है पाँच बटे आठ। तो चलिए इसको हल करके दिखाते हैं आपको हम। देखिए तो जो क्वेश्चन था इसमें हम पहले ब्रैकेट वाला हल करेंगे, तीन बटा आठ भागे एलसीएम लो, तीन छः का एलसीएम हो जाएगा छः एलसीएम आएगा, फिर छः को तीन से भाग करो कितना बचेगा, दो बचेगा, दो का गुणा पाँच से हो जाएगा दस, माइनस छः को छः से भाग करो एक, और एक का गुणा एक से तो हो जाएगा एक, प्लस पाँच बटा आठ, ठीक। अब तीन बटा आठ भागे दस में से एक गया नौ, नौ बटा छः प्लस पाँच बटा आठ हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, भाग करेंगे, तो भाग में क्या होता है, जब भिन्न में होता तब अगर भाग के स्थान पर गुणा लगाओगे तो पिछला संख्या जो पिछला जो भिन्न है आपका वो क्या हो जाएगा, पलट जाएगा, तो हो जाएगा आपका तीन बटे आठ गुणे छः बटा नौ प्लस पाँच बटा आठ। अब जो कटे इसमें काट दो, दो तिहाई छः और दो चौक आठ, ठीक है, तीन इकन्नम तीन, तीन त्रिका नौ, तीन इकन्नम तीन, तीन इकन्नम तीन, ठीक। क्या बचा आपके पास, एक किन्नम एक बटा चार किन्नम चार प्लस पाँच बटा आठ, ठीक। अब चार आठ का एलसीएम कितना होगा? आठ होगा। आठ, अब आठ को चार से भाग करेंगे कितना बचेगा? दो, और दो का गुणा एक से तो हो जाएगा दो के दो, प्लस आठ को भाग करो आठ से बचेगा एक, एक का गुणा पाँच से हो जाएगा पाँच। अब जोड़ देते हैं, हो जाएगा सात बटा आठ। आंसर कितना आ गया आपका? सात बटा आठ आ गया। तो आंसर नंबर कौन सही होगा? सी आपका सही होगा, सात बटे आठ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बावन लिखा है यदि पंद्रह माइनस पंद्रह भागे पंद्रह गुणे छः बराबर यक्स है तो यक्स का मान है। तो चलिए इसको हल करते हैं। तो जो क्वेश्चन बावन इसको हल करते हैं तो ये हो जाएगा पंद्रह माइनस इसको भाग करो बचेगा एक गुणे छः बराबर यक्स, फिर हो जाएगा पंद्रह माइनस गुणा करो हो जाएगा छः बराबर यक्स, या इसको घटाओगे बचेगा नौ बराबर यक्स, यानी आंसर आपका आ गया एक्स बराबर आ गया आपका आंसर नौ आ गया, ठीक है। तो नौ आंसर आया था, इसलिए बावन का आंसर हो गया आपका सी हो गया आपका आंसर सही है, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, लिखा है जीरो पॉइंट नौ भागे ब्रैकेट में लिखा zero point three multiply zero point three का मान होगा, यानी कि मान है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तिरपन, ठीक है। जीरो पॉइंट नौ भागे जीरो पॉइंट तीन गुणे जीरो पॉइंट तीन, तो ये जीरो पॉइंट नौ हो गया, और भाग मतलब क्या होता है बटे, ठीक। अब बटे में इसको लिखेंगे तो इसका गुणा रखना हो जाएगा तीन त्रिक का नौ, और पॉइंट के बाद एक अंक, पॉइंट के बाद एक अंक, यानी हो गया टोटल दो अंक। तो पीछे से दो अंक बाद दशमलव लगाएंगे, तो एक अंक ये है, एक अंक ये हो गया, दो अंक हो गया, लगा दो दशमलव, ठीक। आप क्या करेंगे, यहाँ से पॉइंट हटाओ तो मल्टीप्लाई वन, और पॉइंट के बाद कितने नंबर है, एक नंबर, तो यहाँ पर बढ़ा दो एक जीरो। यहाँ से पॉइंट हटाओ तो मल्टीप्लाई वन यहाँ बढ़ जाएगा, फिर पॉइंट के बाद कितने नंबर है, दो नंबर, तो यहाँ पर दो जीरो हो गया, ठीक। जीरो से जीरो कट गया, नौ से नौ कट गया, ऊपर क्या बचा आपके पास दस, नीचे बचा आपके पास एक, यानी बराबर हो गया आपका आंसर दस, आंसर आपका आ गया, ठीक। आंसर कितना आया, दस आया। जो तिरपन नंबर क्वेश्चन है आंसर कितना आया, दस आया। तो जो तिरपन क्वेश्चन था, तिरपन नंबर, उसका आंसर कितना आया, दस आया आपका, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी सही है। फिर अगला क्वेश्चन है, यदि एक संख्या बी, मतलब जो संख्या वो कौन सी संख्या है, बी है, एक अन्य संख्या सी से दस परसेंट कम है, यानी जो बी है वो सी से कितना कम है, दस परसेंट कम है, तथा सी एक सौ पचास से पाँच परसेंट अधिक है, तो बी का मान है, यानी जो बी है वो सी के ऊपर डिपेंड है, और सी किस पर डिपेंड है, सी किस पर निर्भर है, एक सौ पचास पर। तो पहले सी का मान निकालेंगे, फिर निकालेंगे बी का मान। तो लिखा है जो सी है वो एक सौ पचास से पाँच परसेंट अधिक है। तो क्वेश्चन पेपर में कह रहा था कि जो सी है, सी क्या है, एक सौ पचास से पाँच परसेंट अधिक है, तो एक सौ पचास हो गया आपके पास, ठीक है। अधिक है मतलब प्लस हो गया, कितना अधिक है? पाँच परसेंट, तो कितना, किसका पाँच परसेंट? एक सौ पचास का, तो एक सौ पचास गुणे पाँच परसेंट हो गया, यानी पाँच बटा सौ हो गया, ठीक। इस जीरो से जीरो काट दिए हम, सी बराबर कितना बचा? सी बराबर हो गया एक सौ पचास प्लस पंद्रह पचे पचहत्तर और बटा हो गया दस, ठीक, बराबर एक सौ पचास प्लस पचहत्तर लिख दो, दस से भाग करोगे हो जाएगा पॉइंट यहाँ लग जाएगा, पीछे से एक बार दस लो क्योंकि यहाँ पर पीछे एक ही अंक एक ही जीरो है, जोड़ दोगे हो जाएगा एक सौ सत्तावन दशमलव पाँच। अब अब इसमें पॉइंट के बाद एक अंक है तो इसमें एक जीरो हम बढ़ा सकते हैं, यानी हो गया एक सौ सत्तावन दशमलव पाँच जीरो। अब जो बी है वो सी के ऊपर डिपेंड है, तो कह रहा था कि जो बी होगा वो सी से दस परसेंट कम होगा, तो अब बी बराबर कितना होगा? तो बी बराबर जो सी का मान होगा उससे दस परसेंट कम, कम मतलब होता माइनस, तो इसी का दस परसेंट, तो एक सौ सत्तावन दशमलव पाँच जीरो और गुणे दस परसेंट यानी दस बटा सौ हो गया, ठीक हो गया। अब यहाँ से पॉइंट हटा देते हैं, तो पॉइंट के बाद कितना नंबर? दो नंबर, तो यहाँ पर दो जीरो बढ़ जाता है, इस जीरो से ये जीरो कटा, इस जीरो से ये जीरो कट गया। अब एक सौ सत्तावन दशमलव पाँच जीरो माइनस ये कितना बचा आपके पास? एक हज़ार पाँच सौ पचहत्तर और बटे एक लगाओगे तो यहाँ बचा है एक सौ बचा है, तो सौ का गुणा एक से तो हो जाएगा सौ, यानी बटे लग जाएगा सौ इसके, और भाग करोगे तो नीचे कितना जीरो दो, तो पीछे से दो बाद दशमलव हो गया। अब इसको घटा देंगे, ठीक, अगर घटाओगे तो कितना बचेगा? मान लो हम किनारे घटा देते हैं एक सौ सत्तावन दशमलव पाँच जीरो और घटाना है पंद्रह दशमलव सात पाँच, दस में से पाँच गया पाँच, यहाँ बचा चार, चौदह में से सात गया सात, यहाँ बचा छः, छः में से पाँच गया एक, यहाँ बचा चार, ओ सॉरी यहाँ पाँच ही है, तो पाँच में से एक गया चार और यहाँ बचा एक, यानी आंसर आ गया आपके पास एक सौ इकतालीस दशमलव सात पाँच। ठीक है, जो क्वेश्चन नंबर चौवन है उसका आंसर आया एक सौ इकतालीस दशमलव सात पाँच, तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही होगा, चौवन का एक सौ इकतालीस दशमलव सात पाँच। अगला क्वेश्चन है पचपन नंबर, एक सौ पचहत्तर ग्राम के दस परसेंट का पाँच परसेंट बराबर है, यानी ये इसका पूरा मान कितना होगा? तो जो क्वेश्चन है आपका एक सौ पचहत्तर ग्राम के दस परसेंट का पाँच परसेंट बराबर है, तो लिखेंगे एक सौ पचहत्तर ग्राम, फिर के के स्थान पर गुणा का चिन्ह हो जाएगा, फिर दस परसेंट मतलब दस बटे सौ, फिर का के स्थान पर गुणा, फिर हो जाएगा पाँच परसेंट मतलब पाँच बटा सौ हो जाएगा। तो इसको हल करके दिखाते हैं आपको हम।
यहाँ पर, ठीक। अब देखिए यहाँ पर जीरो से जीरो कट गया, ठीक। जब भी नीचे एक और जीरो रहे तो उसको पूरा मत काटा करो, अगर पूरा कटे तभी काटो, अगर कुछ बचे तो ना काटो, ठीक है, क्योंकि आपको बाद में फिर भाग करना पड़ेगा, यहाँ पर ओरल भाग हो जाएगा। तो एक सौ पचहत्तर कितना, एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर का उड़ा पाँच से, पचास पच्चीस, हासिल आया दो, पाँच से पैंतीस, पैंतीस दो सैंतीस, हासिल आया तीन, और पाँच कितना पाँच, पाँच तीन आठ, और बटा कितना हो गया सौ का गुणा दस से होने हो जाएगा आपका एक हज़ार, ये हो गया ग्राम हो गया। अब आठ सौ पचहत्तर लिखो, नीचे कितने जीरो हैं, तीन जीरो, तो पीछे से तीन के बाद दशमलव लगाओ, एक दो तीन ग्राम हो गया, यानी आंसर आपका आ गया जीरो दशमलव आठ सात पाँच ग्राम हो गया। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, पेपर आप लिए हैं तो बताइए। देखिए जो आपका क्वेश्चन था उसमें ऑप्शन नंबर कौन सही होगा, सी सही होगा, जीरो दशमलव आठ सात पाँच ग्राम। अब अगला क्वेश्चन हम क्वेश्चन नंबर छप्पन लिखा है, निम्नलिखित व्यंजक का निकटतम परिणाम पूर्ण संख्या में है। यानी जो सवाल दिया है छियालीस दशमलव सॉरी उनचास दशमलव छः गुणे दस दशमलव दो माइनस सात दशमलव एक गुणे उनतीस दशमलव सात माइनस पाँच दशमलव एक गुणे बीस दशमलव एक। इसमें भी कई सारे बच्चों को गलत हो गया है, वो देखे नहीं निकटतम, बस उसको गुणा किए, अब जो आंसर आया उसमें मिल ही नहीं रहा उसको, तो चाहे जो वो अपने मन से लगा दिए। तो इसमें पहले भी कोई भी क्वेश्चन आए तो उसको ध्यानपूर्वक पढ़िए, फिर उसका आंसर दीजिए। तो इसमें मालूम करना निकटतम, ठीक। तो चलिए इसको हल करके दिखाते हैं आपको। तो जैसे अब इसमें थोड़ा गुणा करने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए हम पहले ही हल कर लिए हैं, फिर आपको बता रहे हैं सीधा। तो क्वेश्चन आपका उनचास दशमलव छः गुणे जीरो दस दशमलव दो माइनस सात दशमलव एक गुणे उनतीस दशमलव सात माइनस पाँच दशमलव एक गुणे बीस दशमलव एक, ठीक है। इसमें सिर्फ गुणा ही भाग करना है, इसलिए इसमें ज़्यादा समझने की जरूरत है ही नहीं। तो अब इसका गुणा इससे करोगे तो आ जाएगा पाँच सौ पाँच दशमलव नौ दो, फिर माइनस का निशान लगाएंगे, चिन्ह लगाएंगे, फिर सात दशमलव एक का गुणा होगा उनतीस दशमलव सात से तो हो जाएगा दो सौ दशमलव आठ सात, फिर माइनस पाँच दशमलव एक का गुणा बीस दशमलव एक से तो हो जाएगा एक सौ दो दशमलव पाँच एक, फिर इन दोनों को घटाएंगे हो जाएगा दो सौ पंचानवे दशमलव जीरो पाँच, फिर माइनस एक सौ से लिख दिए, फिर इसको घटाओगे आ जाएगा एक सौ बानवे दशमलव पाँच चार, कितना है एक सौ बानवे दशमलव पाँच चार। तो निकटतम पूछा था, तो निकटतम इसके आंसर जो चारों ऑप्शन दिए थे उसमें निकटतम आपका एक सौ नब्बे ही है, तो उसका आंसर हो जाएगा एक सौ नब्बे। अब ऑप्शन देख लेते हैं हम इसमें। तो देखिए जो हमारा आया था कितना आया था एक सौ बानवे दशमलव पाँच चार, तो वैसे भी देख लीजिए इसमें एक सौ बानवे करीब कौन है, तीन सौ नब्बे तो दूर है, दो सौ नब्बे भी दूर है, दो सौ नौ भी दूर है, एक सौ नब्बे ही आपका करीब है, यानी इसका निकटतम आंसर होगा आपका एक सौ नब्बे, ठीक। फिर जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्तावन, लिखा है कि एक पार्क पाँच सौ पंद्रह सौ मीटर लंबी तथा सात सौ पचास मीटर चौड़ी है, एक साइकिल सवार को पार्क के चार चक्कर लगाने हैं, चार दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से उसे कितना समय लगेगा। लिखा है कि एक पार्क है और पार्क की लंबाई है पंद्रह सौ मीटर, चौड़ाई है सात सौ पचास मीटर, यानी सीधी सी बात है पार्क जो होगा वो आयताकार होगा। अब पार्क के चारों ओर चक्कर लगाता है, चारों ओर मतलब किनारे किनारे, जैसे मान लो ये आयत है आपका, ये आयताकार मैदान है, तो चारों ओर चक्कर लगाते हैं, क्या निकलना है परिमाप। तो अगर एक बार चलेगा तो पूरी दूरी हो जाएगी, लेकिन चलता है चार बार, तो जितना भी एक बार का परिमाप आएगा उसको हम चार से गुणा कर देंगे, पूरी दूरी हो जाएगी। ठीक, तो चलिए पहले मालूम करते हैं कि वो कितना कुल चला उस पार्क के चारों ओर, कुल दूरी उसने कितने तय की। ठीक है, तो लिखेंगे अब यहाँ पर आयताकार पार्क का परिमाप, आयताकार पार्क का परिमाप। ठीक, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, दो गुणे ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई। ठीक, पार्क आयताकार ही है, फिर उसकी लंबाई और चौड़ाई अलग अलग दिया है। जैसे मान लो यहाँ पर बना देते हैं हम, इसकी लंबाई होगी पंद्रह सौ मीटर और चौड़ाई होगी आपकी सात सौ मीटर, सात सौ पचास मीटर दिया है, सात सौ नहीं है, सात सौ पचास मीटर दिया है। ठीक, तो यहाँ लिखो दो गुणे लंबाई हो गया पंद्रह सौ मीटर, पंद्रह सौ मीटर और प्लस चौड़ाई हो गई सात सौ पचास मीटर। अब दो गुणे जोड़ दो, पंद्रह सात बाईस, बाईस सौ पचास मीटर हो गया। ठीक है, कितना हो गया, बाईस सौ पचास मीटर हो गया। अब गुणा कर देते हैं तो दो जीरो जीरो, दो पंचे दस, दो दूनी चार एक पाँच, दो दूनी चार मीटर। ठीक, दो जीरो जीरो, दो पंचे दस, दो दूनी चार एक पाँच और दो दूनी चार। तो अगर एक बार कोई चले साइकिल वाला, कि कोई भी व्यक्ति चले एक बार, तो कितना दूरी तय करेगा, पैंतालीस सौ मीटर। लेकिन बुक में दिया था, पेपर में दिया था कि वो जो व्यक्ति है वो चार बार चलता है, तो कुल दूरी इस प्रकार, अगर एक बार चलेगा कुल दूरी हो जाएगा पैंतालीस सौ मीटर, लेकिन अगर एक बार चल दे तो कुल दूरी हो जाएगा पैंतालीस सौ मीटर। लेकिन अगर कोई चार बार चलता है तो उसका हम चार से गुणा करा देंगे, तो लिखेंगे कुल दूरी, कुल दूरी तो चार बार चलता है, चार से गुणा करा दो, चार गुणे पैंतालीस सौ मीटर, तो पैंतालीस सौ का कितना होता है एक सौ अस्सी, और दो बार जीरो हो गया, ये हो गया आपका मीटर। अच्छा, एक चीज़ और देखना है, पेपर में जो चाल दिया है वो लिखा है, देखिए यहाँ पर पेपर दिखाते हैं हम आपको, जो पेपर में चाल दिया है लिखा है चार दशमलव पाँच किलोमीटर पर घंटा, तो हमारी जो दूरी आया है, ठीक, वो आया है मीटर में, तो उसको हम बदल देते हैं किलोमीटर में, क्योंकि जब सेम मात्रक रहेगा तभी आपका सवाल हल होगा, ठीक। तो अब ये चार दशमलव पाँच किलोमीटर पर घंटा दिया है, अब या तो इसको मीटर में बदलें या तो जो हमारी दूरी आई अट्ठारह हज़ार मीटर उसको बदल दें किलोमीटर में। तो हम बदलते हैं, मीटर को बदलते हैं किलोमीटर में बदल देते हैं। तो ये हो जाएगा आपका अट्ठारह हज़ार, अब मीटर को बदलो किलोमीटर में तो एक हज़ार से भाग करोगे, अब हो जाएगा किलोमीटर, ठीक। तीन जीरो से तीन जीरो कट गया, यानी क्या बचा आपके पास अट्ठारह किलोमीटर बचा है, कुल दूरी बचा आपके पास अट्ठारह किलोमीटर। तो पेपर में कह रहा था कि अगर उसकी जो चाल हो वो हो चार दशमलव पाँच किलोमीटर पर घंटा, तो उसको कितना समय लगेगा अट्ठारह किलोमीटर की दूरी तय करने में। तो चाल दिया है पेपर में चार दशमलव पाँच किलोमीटर पर घंटा, चार दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। तो हमें निकालना समय, तो पहले फार्मूला लिखेंगे हम, क्योंकि चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय होता है। तो समय मालूम करना है तो इसलिए समय बराबर, अब समय यहाँ जाएगा, चाल यहाँ चला जाएगा, हो जाएगा दूरी बटा चाल। तो दूरी कितना दिया है, दूरी दिया है, देखिए कुल दूरी दी है अट्ठारह किलोमीटर, अट्ठारह किलोमीटर बटे चाल कितना दिया है, चार दशमलव पाँच किलोमीटर पर घंटा, चार दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति घंटा, किलोमीटर से किलोमीटर कट गया, अब क्या बचा अट्ठारह बटे चार दशमलव पाँच, अब यहाँ से पॉइंट हटाओ तो यहाँ पर एक जीरो ऊपर बढ़ जाएगा, यहाँ हो गया घंटा, ठीक। क्या बचा आपके पास एक सौ अस्सी बटा पैंतालीस घंटा, काट तो बचेगा चार, यानी कुल समय कितना लगता है चार घंटा उसको लगता है पूरी दूरी तय करने में। तो इसका आंसर कौन सा सही होगा, डी ऑप्शन सही होगा, ठीक है। चार घंटे आंसर आएगा आपका सत्तावन का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पंछियों के एक झुंड के एक बटा चार पंछी नदी के किनारे पर हैं, मतलब जितना पंछी हैं उसका एक बटा चार भाग नदी के किनारे है तथा झुंड के एक बटा पाँच भाग के पक्षी अपने घोंसले में है, यानी जितने टोटल पक्षी उसका एक बटा पाँच भाग घोंसले में है। बाकी बाईस, बाकी बचे बाईस पंछी भोजन की तलाश में घूम रहे हैं। घोंसले में कितने पंछी हैं? फिर से सवाल समझ लीजिए, जैसे मान लीजिए कुछ पंछी हैं, जितना भी टोटल पंछी होंगे उसका एक बटा चार भाग नदी के किनारे बैठे पर हैं, एक बटा पाँच भाग अपने घोंसले में हैं और बाईस पंछी भोजन की तलाश में इधर उधर घूम रहे हैं। तो बताना है घोंसले में कितने पंछी हैं, ये नहीं बताना कुल कितने पंछी हैं, बताना है घोंसले में कितने पंछी हैं। तो चलिए इसको हल करते हैं, आपको हल करके दिखाते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है ये, ठीक। पहले बता चुके हैं कि पेपर में क्वेश्चन आगे पीछे हो सकता है, तो इसलिए पेपर आप लेकर बैठे हैं तब ज़्यादा समझ में आएगा। तो मान लेते हैं पंछियों की कुल संख्या, माना कुल पक्षी, बराबर यक्स, तब नदी के किनारे पंछियों की संख्या, नदी के किनारे पंछियों की संख्या की संख्या। तो कहता है जो नदी किनारे हैं वो कुल का एक बटा चार भाग है, तो कुल कितने पंछी हैं, यक्स पंछी हैं, तो उसका एक बटा चार भाग, तो गुणा हो जाएगा, बटा एक लगाओ, एक बटा चार। इसी प्रकार जो होगा आपका घोंसले में पंछियों की संख्या, घोंसले में पंछियों की संख्या, उसमें दिया था कुल का एक बटा पाँच भाग, ठीक। पेपर लेकर आप देखोगे तो समझ में आएगा ज़्यादा, ठीक है। पेपर इसलिए साथ में लेकर बैठना, तब वीडियो आपको समझ में ज़्यादा आएगा। तो जो इतना पंछी हैं टोटल उसका एक बटा पाँच भाग घोंसले में है, तो एक्स कितने में एक्स और बटा हो गया पाँच। शेष पंछी जो भोजन की तलाश में थे, तो शेष पंछी कितने थे पेपर में देखिए आप, शेष पंछी या शेष पंछियों की संख्या बराबर बाईस, ठीक। अब अगर देखिए जैसे इतने पंछी आपके नदी किनारे हैं, इतने पंछी आपके घोंसले में हैं और बाईस पंछी आपके शेष हैं, तो कुल कितने पंछी होंगे, कुल मतलब जोड़ना, तो इन तीनों को जोड़ दो तो कुल पंछी हो जाएंगे यक्स, क्योंकि कुल पंछी बराबर यक्स, तो इन तीनों को जोड़ दो तब भी वो एक्स के बराबर ही होना चाहिए। तो यक्स बटा चार और प्लस यक्स बटा पाँच और प्लस बाईस बराबर हो गया यक्स, ठीक। अब एलसीएम लेते हैं, चार पाँच एक एलसीएम हो जाएगा बीस, बीस को चार से भाग करो पाँच, पाँच का गुणा एक से हो जाएगा पाँच एक्स प्लस बीस को भाग करो पाँच से बचेगा चार, चार का गुणा एक से हो गया चार एक्स प्लस बीस को भाग करो एक से बचेगा बीस और बीस का गुणा बाईस से हो जाएगा चार सौ चालीस बराबर यक्स, ठीक है। आप कैंची गुणा कर देते हैं, कैंची गुणा करोगे तो पहले बीस का गुणा एक से तो हो जाएगा बीस एक्स और एक का गुणा इस पूरे से तो उतना ही आएगा पाँच एक्स प्लस चार एक्स प्लस चार सौ चालीस, बीस एक्स बराबर ये हो गया आपका नौ एक्स और प्लस चार सौ चालीस। अब एक्स वाला एक तरफ कर दो तो बीस एक्स माइनस नौ एक्स बराबर चार सौ चालीस। अब ये हो जाएगा आपका ग्यारह एक्स बराबर चार सौ चालीस, ग्यारह कितने में ग्यारह, ग्यारह चौक चौवालीस, तो एक्स बराबर हो गया आपके पास चालीस। अच्छा, जब भी सवाल हल करवाओ तो बहुत से बच्चे देखते हैं यक्स, यक्स बराबर आ गया बस आंसर लगा दें टिक, ये नहीं देखते हैं पूरा सवाल क्या है। पूरा जो सवाल पूछा था कि घोंसले में पंछी कितने हैं, टोटल पंछी तो आपका एक्स आ गया, एक्स बराबर चालीस आ गया, तो पूछा था घोंसले में कितने पंछी हैं, तो अतः घोंसले में पंछियों की संख्या, घोंसले में पंछियों की, अतः घोंसले में पंछियों की संख्या, पंछी घोंसले में पंछियों की संख्या क्या था? यक्स बटा पाँच। देखिए ऊपर, ये घोंसले में पंछियों की संख्या कितनी है? यक्स बटा पाँच पंछी हैं। ये नहीं एक्स बराबर चालीस बस चालीस पर टिक लगा दो, ठीक है। घोंसले में वो तो यक्स बराबर टोटल पक्षी हैं, टोटल पक्षी आपके पास चालीस हैं और घोंसले में जो पंछी हैं वो एक्स बटा पाँच भाग है। तो इसको हल करते हैं तो ये एक्स बटा पाँच, तो एक्स का मान आ गया चालीस और बटा हो गया पाँच, हल करोगे आएगा आठ, ठीक। यानी घोंसले में कितने पंछी हैं? आठ पंछी होंगे। तो देखिए इसका ऑप्शन होगा आपका डी सही होगा। देखिए चालीस भी आ रहा था, जो एक्स बराबर अभी यहाँ पर चालीस आया है, ये वाला एक्स बराबर चालीस, वो सब बच्चे इस पे लगा के आए हैं, इसलिए उनका गलत हो गया है। तो इसमें जो क्वेश्चन था कि घोंसले में कितने पंछी, यहाँ नीचे देखिए लाइन, घोंसले में सिर्फ पंछी बताना है, तो जो घोंसले पंछी होंगे होंगे आपके आठ पंछी, यानी जो अट्ठावन नंबर क्वेश्चन है उसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनसठ, प्रश्न नंबर जो उनसठ है, अमित ने एक मेज रुपये बारह सौ में खरीदा तथा इसकी मरम्मत पर रुपये दो सौ व्यय किए। उसने फिर इसका, उसने फिर इसको रुपये एक हजार छह सौ अस्सी में बेच दिया। अमित का प्रतिशत लाभ अथवा हानि है, ठीक है। लिखा है कि मतलब एक जो अमित है उसने बारह सौ रुपये में एक मेज खरीदा और उसकी मरम्मत पर खर्च किया दो सौ रुपये। तो जो क्रय मूल्य तुम्हारा वैसे तो बारह सौ है, लेकिन जब मरम्मत होता है तो वो क्रय मूल्य में जुड़ जाता है, यानी हो जाएगा क्रय मूल्य कितना हो जाएगा चौदह सौ रुपये। और बेचता है एक हज़ार छः सौ अस्सी में बेच देते नहीं हो गया विक्रय मूल्य। तो बताना कि अमित को जो लाभ परसेंट या हानि परसेंट कितना हुआ। लाभ परसेंट हुआ तो लाभ कितना परसेंट हुआ, हानि हुआ तो कितने परसेंट हानि हुई, ठीक है। तो चलिए इसको हल करते हैं क्वेश्चन नंबर उनसठ। तो जो क्रय मूल्य होगा, क्रय मूल्य, ठीक, क्रय मूल्य होगा आपका रुपये बारह सौ प्लस रुपये दो सौ, यानी हो जाएगा रुपये चौदह सौ। और जो विक्रय मूल्य दिया है पेपर में, विक्रय मूल्य दिया है रुपये एक हज़ार छः सौ अस्सी, एक हज़ार छः सौ अस्सी। अब यही से पता लगाना है आपका उसको लाभ हुआ हानि हुआ, यानी कुल मिलाकर उसने चौदह सौ रुपये में खरीदा और सोलह सौ अस्सी में बेच दिया, तो सोलह सौ अस्सी बड़ा है यानी विक्रय मूल्य ज़्यादा है, तो ज़्यादा में बेचेगा तो उसका क्या होगा, लाभ होगा। तो लिखो चूंकि जो विक्रय मूल्य है वो क्रय मूल्य से क्या है, बड़ा है, इसलिए लाभ होगा। तो लाभ बराबर विक्रय मूल्य माइनस माइनस क्रय मूल्य, लाभ बराबर तो विक्रय मूल्य कितना है, सोलह सौ अस्सी रुपया है, रुपये सोलह सौ अस्सी माइनस क्रय मूल्य कितना है, चौदह सौ रुपये है, घटा देंगे हो जाएगा रुपये कितना हो जाएगा, सोलह में से चौदह के बाकी बचा दो, दो सौ अस्सी रुपये उसको लाभ हुए। तो अब लाभ हुआ तो लाभ परसेंट निकालो, तो लिखो लाभ परसेंट बराबर लाभ बटा क्रय मूल्य गुणे सौ परसेंट। ठीक, अब लाभ कितना आया, दो सौ अस्सी रुपये हो गया, क्रय मूल्य आपके पास चौदह सौ रुपया, अब क्रय मूल्य नहीं बारह सौ लिखो, टोटल क्रय मूल्य यानी कि क्रय मूल्य और प्लस क्या मरम्मत का जो खर्च है और गुणे सौ परसेंट। डबल जीरो से डबल जीरो कटा, चौदह के नाम चौदह, चौदह नौ अट्ठाईस और एक जीरो हो गया, बराबर आ गया बीस परसेंट। ठीक, इसका आंसर आया बीस परसेंट। अच्छा, इसमें जो ऑप्शन था उसमें पेपर में, उसमें दो बार बीस परसेंट दिया, एक बार दिया था लाभ बराबर बीस परसेंट, एक बार दिया था हानि बराबर बीस परसेंट। तो कुछ बच्चे तो ध्यान से लगाए हैं तो उसका बीस परसेंट सही है, और कुछ बच्चे रफ में तो हल तो सही किए हैं, लेकिन जो पेपर में टिक लगाना हुआ ओ एम आर सीट पर तो लगा दिए बीस परसेंट हानि पर। इसलिए बहुत ध्यान से लगाना है आपको, जब भी पेपर दें तो पेपर पहले पढ़ लें, फिर उसमें ऑप्शन देख लें, जो आप हल किए हैं उतना आ रहा है कि नहीं, बस तब लगाएं टिक। ठीक है, तब आप ओ एम आर सीट भरें। तो इसका आंसर आया, इसमें लाभ आया है, लाभ बीस परसेंट। ठीक है, तो इसका आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर डी। जो बच्चे ने हल किया था उसने हल किया था बीस परसेंट लाभ, लेकिन ओ एम आर सीट पर भर दिया बीस परसेंट हानि। ठीक है, सिर्फ उसने बीस देखा, ये नहीं देखा बीस हान दिया कि बीस लाभ दिया। इसलिए जब भी ऑप्शन देखें तो ऑप्शन ध्यानपूर्वक देखा करें। ठीक है, जो आंसर नंबर है उसका होगा बीस परसेंट लाभ होगा आंसर। फिर अगला क्वेश्चन है, एक वर्ग तथा एक आयत के परिमाप समान है। जो वर्ग का परिमाप है और आयत का परिमाप वो दोनों आपस में समान है। वर्ग की एक भुजा सोलह मीटर है तथा आयत की लंबाई अट्ठारह मीटर है, तो आयत की चौड़ाई क्या होगी, यानी आयत की चौड़ाई है वो कितनी होगी। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी देखते हैं, साठ नंबर देखते हैं। इसमें दिया था वर्ग की एक भुजा, वर्ग की एक भुजा जो है वो कितनी है आपकी, सोलह मीटर है, और आयत की लंबाई, आयत की लंबाई दिया था अट्ठारह मीटर। अब लिखेंगे प्रश्नानुसार, वर्ग का परिमाप बराबर है किसके परिमाप के? वर्ग का परिमाप बराबर था आयत के परिमाप के। ठीक है, पेपर में दिया था, आप मिला लीजिएगा। उसमें लिखा, पहले लिखा कि वर्ग के परिमाप आयत के परिमाप के समान है। तो वर्ग के परिमाप का फॉर्मूला क्या होता है? चार गुणे भुजा। आयत का परिमाप क्या होता है? दो गुणे ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई। ठीक, दो के नम दो, दो दूनी चार, यहाँ क्या बचा दो और गुणे भुजा, किसकी भुजा? वर्ग की। तो वर्ग की भुजा कितनी है? सोलह है। यहाँ बचा लंबाई दिया अट्ठारह और प्लस चौड़ाई नहीं मालूम है, चौड़ाई वैसे हो गया। ठीक, सोलह दूना बत्तीस बराबर अट्ठारह प्लस चौड़ाई, तो इस प्रकार जो चौड़ाई बराबर होगी बत्तीस माइनस अट्ठारह। ठीक, तो चौड़ाई कितना हो जाएगी? बत्तीस में से अट्ठारह गया, बाकी बचा चौदह, और मीटर में तो आंसर हो गया मीटर। आपका कितना आंसर आया? चौदह मीटर आया। जो क्वेश्चन नंबर साठ था कि वर्ग की जो परिमाप होगी वो आयत के परिमाप के समान होगी, तो उसमें जो पूछा था आयत की चौड़ाई कितनी होगी, तो आयत की चौड़ाई कितनी होगी? चौदह मीटर। तो इसका जो ऑप्शन नंबर होगा ए, ए आपका सही होगा। ठीक, अब आप सभी लोग जो भी बच्चे पेपर दिए हैं वो सब मिलाएं, उसमें देखें कितना आपका सही जाता है, कितना गलत जाता है। और अगर आपको अच्छा लगे तो ये वीडियो आगे आप शेयर कीजिए और लाइक भी कीजिए। अगर आप इस हमारे चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जो भी मेरा नया वीडियो हो वो आप पर सबसे पहले ही पहुंचे। ठीक है, और जो भी बच्चे इस बार नवोदय प्रवेश परीक्षा कक्षा छः की तैयारी करना चाहते हैं, वो हमारा कोचिंग चलता है, उसका नाम है कोचिंग का Bhaskar coaching classes Gainsari Balrampur. ठीक है, तो जो भी बच्चे इस सत्र से तैयारी करना चाहते हैं गैंसड़ी के आसपास के, वो एक फरवरी 2020, अ, हाँ, हाँ सॉरी, ठीक है, एक फरवरी 2020 से तैयारी कर सकते हैं। ठीक, और हमारे यहाँ प्रत्येक सप्ताह बच्चों का टेस्ट भी लिया जाता है। देखिए आप पेपर देख सकते हैं, ये जो आज, आज है आपका तारीख उन्नीस तारीख है, तो आज जो उन्नीस तारीख का पेपर होगा यही पेपर होगा आपका। तो इसमें जो लिखा है Bhaskar coaching classes Gainsari Balrampur, तो जो भी बच्चे इस सत्र से कक्षा छः के नवोदय विद्या, नवोदय प्रवेश परीक्षा कक्षा छः की तैयारी करना चाहते हैं वो एक फरवरी 2020 से तैयारी कर सकते हैं। मेरा जो मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर जो है आपको बता देते हैं आपको, आप मोबाइल नंबर से ही संपर्क कीजिए। मोबाइल नंबर है सत्तर अस्सी अट्ठावन तेरह छियासी। फिर से लिख लीजिए, सत्तर अस्सी अट्ठावन तेरह छियासी। इसी पर आप कांटेक्ट कीजिए और आप अगर चाहते हैं कि तैयारी करें तो आप इस नंबर पर कांटेक्ट करें और आप एक फरवरी 2020 से तैयारी आप कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।